यह दृश्य कोई बरसात के मौसम का नहीं है, बल्कि रविवार शाम हुए सिर्फ 15 मिनट की बारिश का है। यह दृश्य मानगो नगर निगम अंतर्गत ओल्ड पुरुलिया रोड का है। सड़क किनारे बनी नाली में जल निकासी प्रणाली दुरुस्त नहीं होने के कारण और समय समय पर कचड़ों का निपटान नहीं करने के कारण नाली जाम हो गया है, जिस कारण हल्की सी बारिश होने पर नाली का गंदा पानी सड़कों पर बह रहा है। इन दिनों रमज़ान का पाक महीना है और इसी सड़क के आगे कई मस्जिदें और कब्रिस्तान है। लोग नमाज पढ़ने इसी रास्ते से जाते हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ केवल लोग इबादत के लिए ही जाते हैं, यह मुख्य सड़क है, यहाँ से कई राहगीर आना जाना ऐसे ही हालात में करने को मजबूर है। अब ज़रा सोचिए, अगला मौसम बरसात का होगा, अगर यूं ही हाल रहा तो फिर इस सड़क का बरसात में क्या हाल होगा। ऐसे परिस्थितियों में नगर निगम और आम जनता को आगे आने की ज़रूरत है, तभी मानगो स्वच्छ और सुंदर बनेगा। और ऐसा नहीं है कि यह दृश्य सिर्फ ओल्ड पुरुलिया रोड की है, बल्कि 15 मिनट के बारिश में मानगो नगर निगम के कई अन्य क्षेत्र का यही हाल है। आप अगर 10 मिनट बारिश के बाद सड़क पर घूमेंगे तो आपको भी कुछ ऐसे ही हालातों का सामना करना पड़ेगा। अगर समय रहते इस परेशानी का निपटान नहीं किया गया तो आने वाले कुछ महीनों में बरसात के मौसम में मानगो वासियों को और भी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा।
पाली और मानगो क्षेत्र के आसपास रहने वालों के लिए अच्छी खबर। तमोलिया स्थित किंडर वैली प्री स्कूल में जारी है फ्री एडमिशन। कपाली से सटे तमोलिया स्थित किंडर वैली प्री स्कूल में इन दिनों फ्री एडमिशन जारी है। ये स्कूल आईसीएसई पैटर्न बेस्ड है और यहाँ सभी टीचर्स ट्रेंड और क्वालिफाइड हैं। के चेयरमैन सैयद जावेद अख्तर ने बताया कि इस स्कूल की शुरुआत तमोलिया क्षेत्र में इसलिए की गई ताकि यहाँ बच्चों को स्टैंडर्ड एजुकेशन कम फीस में दी जा सके। स्कूल में smart classes, playground, indoor, outdoor, audio visual classroom, colourful classroom, modern teaching और सीसीटीवी सर्विलेंस जैसी फैसिलिटी मौजूद हैं। अगर आप भी फ्री एडमिशन का लाभ लेकर बच्चों को स्टैंडर्ड एजुकेशन देना चाहते हैं तो एक बार किंडर वैली प्री स्कूल जरूर आए। पता Tamoliya main road, opposite Zia garden, near Noori colony, Seraikela, Kharsawan.